हमें लगता है कि एक बदलाव का जो एक माहौल बना हुआ है वो सचमुष साबित होगा और हम लोग इक सरकापने में कामियाब होगे मंडी लोग सबस्चेत्र में हैं और यहां पर एक तरफा माहौल कॉंग्रेस के पक्ष में है और एक नौजवान हमारे साथी को पार्टी ने अमीदवार बनाया है मुझे पूरा विश्वास है कि विक्रम अधित्या भारे भाहुमत से इस लोग सबस्चेत्र जीत कर जाएंगे और हमाचल में चारों सीट हैं चारों सीट पर हमारे अमीदवार बढ़त बनाये हुए है देश में भी आज महाल जो है बदलाव का महाल है और मैं बार बार कहत होगी तो हमें लगता है कि एक बदलाव का जो एक महाल बना हुआ है वो सचमुष साबित होगा और हम लोग एक सरकार बनने में कामियाब होंगे बात बोली जाए नारा ही है वह नारा रह जाएगा क्योंकि दस साल के शासन के बाद हर पैमाने पर सरकार अपनी पर्फॉर्म की चिकिच्चा की निवेश की उद्योग की किसान की विरुजगारी की महंगाई की वो चच्चा करते हैं मंदिर की मंगलसूत्र की हिंदू की मुसल्मान की तो मुद्धों पर चुनाव लड़ा जाना चाहिए और एक अच्छे महाल में चुनाव लड़ा जाए संबाद हो जनता बहतर मुद्धानों को चुने लेकिन जो मुद्धे हैं वो प्रसंग वो होते हैं जो जनता की जीवन को चुएं बाजपा की कोशिच रहती है कि हमेशा एक आड़ बना कर रखते हैं पर्दे के पीछे से वह भावनात मुद्धों को हवा देते हैं और जमीनी में लिखा किया है जनतान आउमिद हो चुकी है और बदलाव के मूड में है